निजीकरण के खिलाफ आरक्षण बचाने के लिए परिसंघ, जो जिसके प्रमुख डॉक्टर उदित राज हैं और जिसको हम सुधा चला रहे हैं, उसकी एक बड़ी बैठक हो रही है। मैं दिखा रहा हूं आपको, 18 और 19 जून को दिल्ली में एक बड़ा कार्यक्रम है, उसकी तैयारी को अंतिम रूप दिया जा रहा है। ऐसे दौर में जब सेना की नौकरी को भी 4 साल के लिए कर दिया गया है, रेलवे की नौकरियों को लेकर बिहार और यूपी में अभी बवाल कटा हुआ है, तो आरक्षण बचाने के लिए निजी क्षेत्र में आरक्षण हो, इसको लेकर अखिल भारतीय परिसंघ 18 और 19 जून को दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में एक बड़ा आयोजन करने जा रही है। मेरे साथ उसके राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी, नेशनल जनरल सेक्रेटरी, राष्ट्रीय महासचिव ओम सुधा जी हैं और उनके और भी कार्यकर्ता उनसे बात करेंगे। क्या कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार हो गई है सर?
जैसा कि आप shambhu जी दिखा भी रहे हैं, ये हम लोग आखिरी दौर में तैयारी के लगे हुए हैं। सारे हमारे साथी पूरे जो हमारे दिल्ली के परिसंघ से जुड़े साथी हैं, गीतांजलि जी हैं, हमारी खुशबू जी हैं, कुसुम हैं, प्रेम चौहान जी हैं, बाबूलाल जी हैं, अशोक जी हैं, जयवीर जी हैं, रक्षपाल जी हैं, तमाम साथी हमारे सब लोग, हम लोग ये फाइनल शेप हम लोग दे रहे हैं कार्यक्रम को। असल में हम लोगों की जो लड़ाई है ना, मनुवादियों से लड़ाई है और मनुवादियों से लड़ाई बिना तैयारी के हम नहीं कर सकते हैं। हम लोग अब पूरी तैयारी से प्रॉपर तरीके से मिल के बैठ के बात करके हम लोग इस तैयारी को अंजाम दे रहे हैं, ताकि जो आरक्षण बचाने की यह जो लड़ाई है, जिसको हम लोग अब आखिरी लड़ाई कह रहे हैं, यह जो निजीकरण के खिलाफ लड़ाई है, यह जो आखिरी लड़ाई है, इसको हम आखिरी लड़ाई का ही नाम दे।
सुने कि इस बार आप लोग का ध्यान किसान जातियों पर है, इसमें बड़ी संख्या में जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा ये सब भागीदारी कर रहे हैं।
बिल्कुल आपने सही सुना है shambhu जी। इस बार हमारे जो 19 तारीख के वक्ता हैं, मैं तो वक्ताओं का भी नाम बता देना चाहता हूं, दो दिन का कार्यक्रम है, थोड़ा अगर आप वक्त दें। पहले दिन हमारे कार्यक्रम में जो प्रमुख वक्ता हैं उसमें डॉक्टर रतन लाल होंगे, दिलीप मंडल जी होंगे, सुमित चौहान होंगे, मीना कोतवाल होंगे, आप होंगे, shambhu जी, shambhu जी आप होंगे, प्रतिभा सुमन बम्बई से आएंगी, दलित फिल्म मेकर हैं, अभी सावित्रीबाई फुले पर वो फिल्म बना रही हैं, बड़ी फीचर फिल्म बना रही है, वो होंगी। दूसरे दिन आपने जो कहा कि हम जाट जातियों को, गुर्जर जातियों को सबको जोड़ रहे हैं, दूसरे दिन राकेश टिकैत भी हमारे वक्ता हैं। तो हम लोग ये जो लगता है कि बहुजन पूरी तरह से हम लोग जोड़ नहीं पाए हैं, उनको भी जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और बड़ी संख्या में हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि देश भर से अल्पसंख्यक समाज का भी प्रतिनिधित्व हो, क्योंकि हम सबके बीच ये सब पीड़ित लोग हैं इस देश के, चाहे किसान हो, यूथ हो, मुसलमान हो, दलित हो, आदिवासी हो, हम सब, हम सब सवर्ण हिंदुओं के सताए हुए हैं। हम सबके बीच दर्द का रिश्ता है। हम सब लोगों को एक मंच पर बुलाने की इस बार कोशिश कर रहे हैं। उसी की तैयारी है कि 18 और 19 जून को हम कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में जुटेंगे, हम सब अपना दर्द जाहिर करेंगे और हम सब लोग आपस में विचार विमर्श करके कैसी हो नई राजनीति, क्या हो नया आइडिया बहुजन या दलित राजनीति का जो आप कहें, क्या हो नया आइडिया, कैसे हम लड़ें, मिल बैठकर हमको लगता है कि यह जो कार्यक्रम है यह बहुजन राजनीति की दृष्टि से यह एक मील का पत्थर साबित होने वाली है, क्योंकि जब 10 मार्च 2022 का जब उत्तर प्रदेश चुनाव का रिजल्ट आया, उसके बाद पूरे देश में एक निराशा सी फैल गई। तो उसी समय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय डॉक्टर उदित राज जी ने कहा कि अब हम लोगों को फिर से नए सिरे से चिंता करने की जरूरत है। तो यह जो कार्यक्रम है हमारा 18-19 जून का, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का ये आइडिया है और खुले मन से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अपील की है, माननीय डॉक्टर उदित राज जी ने, और हमारा संगठन खुले दिल से अपील करता है कि देश भर के जितने भी बुद्धिजीवी हैं, देश भर के वो तमाम लोग जो चाहते हैं कि आरक्षण उनका हक है, आरक्षण मिलना चाहिए, आरक्षण बचना चाहिए, देश भर के वो तमाम अंबेडकरवादी लोग, फूलेवादी लोग, समतावादी लोग, संविधानवादी लोग, उन सबको हम खुले तौर पे आमंत्रित करते हैं। आइए आप अपना डंडा लेकर आइए, अपना झंडा लेकर आइए, अपना बैनर लेकर आइए, क्योंकि स्थिति बहुत भयावह है। आप देख लीजिए आज की जो घटना है shambhu जी, देश की जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है कांग्रेस पार्टी के दफ्तर से कार्यकर्ताओं को पीट कर ले गई है पुलिस। ये सिर्फ कांग्रेस और भाजपा की बात नहीं है, यह जो देश में हो रहा है, यह बात है इस देश में लोकतंत्र की, डेमोक्रेसी की। हम उसको विपक्षी पार्टी के तौर पर देख रहे हैं। अगर कांग्रेस की भी सरकार होती और भाजपा के साथ इस तरह व्यवहार होता तब भी हम कहते यह डेमोक्रेसी के खिलाफ है, यह लोकतंत्र के खिलाफ है, यह संविध-, भारतीय संविधान पर सीधे-सीधे हमला है। और आज की तारीख में संविधान बचाने की जिम्मेदारी अंबेडकरवादियों के कंधे पर है। इसीलिए 18-19 जून की हमने पहल ली है। देश भर के अंबेडकरवादी आए, शिरकत करें, बात करें, कोई रास्ता निकालें, इसलिए हम यह कार्यक्रम कर रहे हैं।
तो आपको तस्वीरें दिखा रहा हूँ कि लगातार तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद भी जो S C, S T, O B C minority के लोग हैं और जो जो संविधान को मानने वाले लोग हैं, जो जो सोशल jastice के पैरोकार हैं, वो एक बड़ी बैठक करें 18 और 19 जून को। वक्ता का नाम ओम सुधा जी ने बता दिया है। तो अगर आप भी दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, प्रोफेसर रतन लाल, दिलीप मंडल, इन लोगों को सुनना चाहते हैं तो 18-19 जून को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब आएँ और इस कार्यक्रम को जरूर देखें। कैमरामैन आशीष के साथ shambhu Kumar Singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।